नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल बच्चों, स्वागत है आप सभी लोग अपने यूट्यूब परिवार examपुर में। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम क्या नाम है, कल हमने जो लास्ट टॉपिक छोड़ा था अपना History के इतिहास के अंदर, हमने क्रांतिकारी आंदोलन समाप्त किया था। क्रांतिकारी आंदोलन में हमने देखा था कल चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु के बारे में देखा था। आज आंदोलन से बाहर निकलने के बाद हम बात करते हैं, आज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके पास, क्रिप्स मिशन प्लान और भारत छोड़ो आंदोलन, ये दो चीजें। देखिए बात समझेंगे। यहां पर अगर हम बात करेंगे, मैं किसकी बात कर रहा हूं, सबसे पहले मैं बात करूंगा यहां पर क्रिप्स मिशन, ठीक है, क्रिप्स मिशन प्लान। अब पहला सवाल यह है, क्रिप्स मिशन प्लान कब आया था? 1942 में, 1942 में, ठीक है। कब आया था बच्चों? 1942 में। ये था क्या और क्यों आया, ठीक है, इसका संबंध सीधे सीधे वर्ल्ड वॉर टू से है। किससे है? मैं अगर बात करता हूं, इसका संबंध सीधे सीधे किससे है? द्वितीय विश्व युद्ध से। देखिए मैं आपको समझाऊं थोड़ा सा, इसका थोड़ा बैकग्राउंड देखते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात कर रहा हूं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर कब हुआ था? 1939 में शुरू हुआ था, 45 तक चला था द्वितीय विश्व युद्ध, ठीक है। अब हुआ क्या, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान यहां पर क्या नाम है, जब वर्ल्ड वॉर चल रहा था, दो टीमें थी, एलिस पावर, एलिट, एलिट पावर, दो पावर हुआ करती है। वर्ल्ड वॉर का मतलब वर्ल्ड History का पार्ट है, आपका सेक्शन नहीं है। बट उस जमाने में हुआ क्या, देखिए वर्ल्ड वॉर में भारत भी इन्वॉल्व था। कैसे था? भारत में अंग्रेजों का कब्जा था और अंग्रेज किसमें, वर्ल्ड वॉर से लड़ रहे थे, और यहाँ उसके इनके उनके अंदर फौजी कौन थे? भारतीय थे। जब उस वर्ल्ड वॉर का प्रभाव भारत पे किस प्रकार से पड़ा मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लेते हैं ये हमारा भारत है, भारत में यहां पर एक अलग देश है, पहले ये कभी भारत में हुआ करता था, ये था बर्मा। क्या था? बर्मा, आज म्यांमार कहते हैं इसको। बर्मा पहले भारत का एक राज्य हुआ करता था। क्या हुआ, वर्ल्ड वॉर के दौरान, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बर्मा पे कब्जा किसने कर लिया? जापान ने बर्मा पे कब्जा कर लिया। जापानी सेना कहां पर आ गई? बर्मा तक पहुंच चुकी थी, यहां पर घुसपैठ कर चुकी थी जापानी सेना। अब जापान का कब्जा, अब इसके बाद ऑप्शन किसके पास है भाई? आपको पता है एशिया का सबसे बड़ा डेवलप कंट्री कौन सा है, हमारा डेवलपिंग कंट्री कौन सा है? जापान है। डेवलप कंट्री है जापान, विकसित देश है एशिया का सबसे बड़ा विकसित देश जापान है। जब विकसित देश और जापान किसी से कम भी नहीं है टेक्नोलॉजी के अंदर, ठीक है, यहां पर तो जापान ने कब्जा कर लिया। अब इंग्लैंड इसको कैसे छुड़ाए, इंग्लैंड किस प्रकार से छुड़ाए यहां पर, तो वहां पर इंग्लैंड प्रेशर में आ गया, क्योंकि सोचा कि इसी वजह से इसको ये वाला हिस्सा को अलग करना पड़ गया। यहां से अगर ये अलग नहीं करते तो जापान धीरे धीरे करते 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 पूरे भारत में फैल जाता और भारत के, भारत को आजाद जापान ही करा देता, ठीक है।
हुआ क्या कि यहां पर जैसे ही जापान बर्मा पे कब्जा जापान का हुआ, उस टाइम इंग्लैंड के ऊपर प्रेशर पड़ा, ठीक है। वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ, इंग्लैंड के ऊपर प्रेशर पड़ा, इंग्लैंड के ऊपर प्रेशर पड़ना शुरू हुआ। किसने प्रेशर डाला? ऑस्ट्रेलिया ने, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया ने प्रेशर डाला इंग्लैंड के ऊपर कि भारत को आजाद कराओ, ठीक है। और अमेरिका प्रेशर करता है भारत को आजाद कराओ, जापान तो था ही, भारत को आजाद करो। तो ये जगह जगह से प्रेशर पड़ना स्टार्ट हुआ। तब इंग्लैंड ने सोचा कि अगर मैंने इनकी बात नहीं मानी वर्ल्ड वॉर के अंदर, यहां बात नहीं मानी, तो ये बात भारत के नहीं, ये पूरे विश्व का एक मुद्दा बन जाएगा, सामू-, सामूहिक मुद्दा बन जाएगा पूरी दुनिया का ये वाला, ठीक है। तो वहां पर क्या हुआ, इंग्लैंड ने अपनी अपनी सत्ता के अंदर रहते हुए, उस टाइम इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन हुआ करते थे? Winston Churchill. इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे बच्चों? विंस्टन चर्चिल थे। मैं आपको दोबारा बताता हूं नाम, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? Winston Churchill. विंस्टन चर्चिल नाम के व्यक्ति थे, कौन थे? इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हुआ करते थे द्वितीय विश्व युद्ध के समय 1940 से लेकर 45 के बीच में विंस्टन चर्चिल इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। अब 40 से 45 विंस्टन चर्चिल थे। विंस्टन चर्चिल जब प्रधानमंत्री थे तो उनका कैबिनेट होगा, इनके कैबिनेट के अंदर से एक मंत्री था, विंस्टन चर्चिल का एक मंत्री था, उस मंत्री का नाम हम बोलते हैं स्टैफर्ड क्रिप्स। क्या था? स्टैफर्ड क्रिप्स, जिसके नाम पे क्रिप्स मिशन प्लान भारत आया था। बात समझना, विंस्टन चर्चिल के मंत्रिमंडल में एक मंत्री का नाम क्या था? स्टैफर्ड क्रिप्स। और जो स्टैफर्ड क्रिप्स नाम का व्यक्ति था, जो मंत्री था, किसके मंत्रिमंडल में? विंस्टन चर्चिल के। वो भारत आया किस नाम से? आपके पास क्रिप्स मिशन प्लान लेके। किसका नाम लेके? क्रिप्स मिशन प्लान जो दिख रहा है ये स्टैफर्ड क्रिप्स का नाम है। क्रिप्स मिशन प्लान 1942 में वो लेकर आया। आपको पीछे की कहानी समझ में आ गई क्रिप्स मिशन प्लान क्यों आया था। वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, क्या नाम है, जापान पे जापानी सेना ने कब्जा कर लिया था, कहां पर? बर्मा पे। और उसके बाद इंग्लैंड पे प्रेशर पड़ रहा था कि भारत को आजाद करो। जब प्रेशर पड़ा था तो हमसे भारत भारत के नेताओं से बातचीत करने के लिए विंस्टन चर्चिल जो इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था, उसने अपने मंत्रिमंडल में एक मंत्री को भेजा, कहां? भारत जाओ, भारत के नेताओं से बातचीत करके आओ और उनके लॉलीपॉप पकड़ा के आओ, उनको आश्वासनों का, ठीक है। तो वो आश्वासन देने आया था हमें स्टैफर्ड क्रिप्स। तो हम बात करेंगे क्रिप्स मिशन प्लान की अब यहां पर आपके सामने विस्तार पूर्वक, ठीक है बच्चों। चलिए देखेंगे।
देखेंगे आगे, देखिए जो मैंने बताया उस चीज को देखेंगे। यहां पर पहला सवाल देखो, रंगून, रंगून नाम की जगह कहां है? बर्मा में है। रंगून कहां है बच्चों? बर्मा में है। मैं रंगून की बात कर रहा हूं। रंगून पर जापानी सेना, कौन सी सेना? जापानी सेना का अधिकार हो जाने पर अमेरिका, चीन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, चीन और ऑस्ट्रेलिया के दबाव में आकर, किसमें? दबाव में आकर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल के मंत्री, कौन था? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल के मंत्री sir Stafford Cripps, sir Stafford Cripps को भारत भेजने का निर्णय लिया ताकि भारतीय नेताओं से के साथ बातचीत करके समस्या का समाधान ढूंढ सके। ठीक है, मतलब समस्या का समाधान ढूंढ सके, ये मेन उद्देश्य था क्रिप्स मिशन का। तो आपको उद्देश्य समझ में आ गया कैसे आया था। ठीक है, अब बात समझेंगे। स्टैफर्ड क्रिप्स नाम बता चुका हूं, स्टैफर्ड क्रिप्स मार्च 1942 को भारत पहुंचा। ठीक है, अब देखो बात समझेंगे, ये भारत कब पहुंचा था? 2 मार्च को पहुंचा था। ठीक है, पर इसको भारत के नेताओं से मिलना था। नेता कौन कौन मिले थे इससे? उस टाइम कांग्रेस के अध्यक्ष थे अबुल कलाम आजाद। अबुल कलाम आजाद की बात करते हैं, अबुल कलाम आजाद और दूसरे नेता हमारे पास कौन थे यहाँ? जवाहरलाल नेहरू। दोनों मिलना था। देखो दोनों को मिलना था, अबुल कलाम आजाद, जवाहरलाल नेहरू को। जैसे ये 2 मार्च को 1942 में आया तो यहां पर हमने क्या बोला, हमारे पास टाइम नहीं है, उससे कहो वेट करें। ठीक है, अब तक हमें बहुत इंतजार करवाया आजादी के लिए, अब उनकी मतलब फंसी हुई है, तो वो लोग यहां पर आए भारत के अंदर, ठीक है, हमसे बातचीत करने के लिए। तो हम इनसे कब मिले? 6 मार्च को मिले, मतलब 4 दिन बाद। मतलब हमने इनको 4 दिन का आराम करा दिया भारत में रह के। अब हमारे भाव बढ़ गए यहां पर। ठीक है, यहां पर तो यहां पर वार्तालाप, मतलब उन्होंने किस वार्तालाप किसी की वार्तालाप पंडित जवाहरलाल नेहरू और मौलाना अबुल कलाम आजाद से बातचीत करने के लिए आए थे यहां पर। मौलाना अबुल, नाम याद रखना, मौलाना अबुल कलाम आजाद और पंडित जवाहरलाल नेहरू दोनों से बातचीत करने आए थे यहां पर। ठीक है साहब, ये 2 तारीख को आए, हमने 4 दिन बाद मिले। हमने बोला कि बात भाई एक ही बात होगी, जो बात होगी, ठीक है, आप प्रस्ताव बना लो अपना, अगर हमें पसंद आया तो ठीक, अगर नहीं आया पसंद तो दोबारा बैठक नहीं होगी उसकी। तो उसके बाद बेचारे ने बहुत डर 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 के मई तक प्रस्ताव को तैयार करा अपना, और कुछ पॉइंट रखे हमारे सामने कि अंग्रेजों ने भेजा, मतलब इंग्लैंड के रा-, इंग्लैंड के राज-, रानी की तरफ से यहां पर किसने, स्टैफर्ड क्रिप्स ने कुछ प्रस्ताव रखे हमारे सामने कि हमें वो प्रस्ताव स्वीकार थे या अस्वीकार थे, वो आगे देखते हैं हमने क्या किया उन प्रस्तावों का। ठीक है, देखिए देखिए यहां पर क्रिप्स मिशन जब आया था उनने कुछ प्रस्ताव रखे थे, ठीक है, हमारे सामने कुछ प्रस्ताव रखे थे, ठीक है, और ये प्रस्ताव कब रखे गए थे? 16 मई 1942, ठीक है, यहां पर मार्च में आया था, मई तक रोका हमने, प्रस्ताव रखे इसने। पहला टॉपिक इसमें क्या था कि बोला भारत को डोमिनियन राज्य का दर्जा दिया जाएगा। डोमिनियन का मतलब होता है अधिराज्य। अब देखो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, यहां पर अधिराज्य का मतलब आधा राज्य अंग्रेजों का, आधा भारतीयों का, ये बात। और इससे पहले जब नेहरू रिपोर्ट मैंने समझाई थी, नेहरू रिपोर्ट में मोतीलाल नेहरू ने खुद मांगा था, बोला था हमें डोमिनियन राज्य का दर्जा दे दो, तो इन्होंने भगा दिया था हमें फटकार के कुत्ते की तरह। किसने? अंग्रेजों ने। अब अंग्रेज खुद आते हैं हमारे सामने, क्या बोलते हैं कि युद्ध के बाद, युद्ध कौन सा, कौन से युद्ध के बाद की बात कर रहा है, वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, युद्ध के बाद भारत को एक डोमिनेंट राज्य का दर्जा दिया जाएगा, अधिराज्य का दर्जा दिया जाएगा, जो किसी बाहरी शक्ति का अधीन नहीं होगा। मतलब आधा पावर भारत की, आधी मेरी, आधी तेरी पावर, ये वाली कंडीशन। यहां पहला पॉइंट ये रखा है इन लोगों ने अपना, ठीक है, मतलब हमारे हित में दिया पॉइंट। दूसरा देखेंगे, ये बोला कि युद्ध होना दो, युद्ध समाप्त हो, हर बात इनकी युद्ध के बाद होती थी, युद्ध से पहले कुछ नहीं होता था। ये बोलते थे युद्ध होने दो, भारत के अंदर हम संविधान बनाने वाली सभा, संविधान सभा देंगे आपको, संविधान आप अपना बना सकते हो भारत के अंदर। वही पॉइंट है भारतीयों के लिए, भारतीयों को अपने संविधान का निर्माण का अधिकार दिया जाएगा। देखो दिया गया नहीं, दिया जाएगा भविष्य के वादे, ठीक है। जैसे नेताजी करते हैं ना कि आज आप मुझे वोट दो, मैं आपकी सड़कें बनवा दूंगा, ठीक है, नलों में पानी आ जाएगा, ठीक है, आएगा नहीं आ जाएगा, ठीक है, गा वाली बात हो रही है यहाँ पर फ्यूचर टेंस की, तो यहाँ भविष्य के किए गए वादे हैं। और एक बार युद्ध खत्म हो गया तो कौन पूछ रहा है हमें, वही वाली बात आ गई कि आज आज वादे करिए और झूठे वादे, कल जब आप चुनाव जीत जाओ या उसके बाद ये वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो जाए तो उसके बाद हमें मार मार के दुहेरा कर दोगे यहां पर। उसके बाद देखिए यहां पर जब यह बोला गया कि संविधान निर्माण का अधिकार दिया जाएगा भारतीयों को, और उसके अंदर क्या होगा, कुछ रजवाड़े होंगे। रजवाड़े कौन? राजा महाराजा जो भारत में हुआ करते रजवाड़े होंगे। और इसके अलावा कौन होगा? ब्रिटिश भारत के प्रांत होंगे, मतलब अंग्रेज भी होंगे। मैंने बताया डोमिनेंट अधिराज्य में अंग्रेज और भारतीय, ठीक है। तो रजवाड़े कौन? भारतीय राजा महाराजा और ब्रिटिश भारत के प्रांतों के निर्वाचित सदस्य, जो प्रांत थे हमारे पास उसमें अंग्रेज भी होंगे, भारतीय भी होंगे, ये वाला पॉइंट रखा गया, ठीक है। यहां पर तीसरा पॉइंट, बात समझना, पहला पॉइंट भारतीयों को अधिराज्य का दर्जा दिया जाएगा, दूसरा पॉइंट आपका संविधान बनाने की सभा, संविधान सभा दी जाएगी, उसमें अंग्रेज और भारतीय दोनों मिलजुल के देश चलाएंगे, ठीक है। तीसरा पॉइंट तो बड़ा इंटरेस्टिंग था भाई, भारत में पांच प्रांत रियासतें दी, ठीक है। ये बोला गया जिस भारतीय प्रांत को, मतलब जिस भारतीय रियासत को भारत का नया संविधान जो भारतीय बनाएंगे अगर वो भी पसंद नहीं है तो वो अपना संविधान बना सकता है। ये बहुत भी ज्यादा लूज पॉइंट हो गया। इसका मतलब एक तो अंग्रेजों का संविधान था इंडिया में, ठीक है, एक भारतीय संविधान बनाएंगे अपना, दो हो गए। अब जो राज्य चाहे अपना अलग संविधान बना ले। मान लो मैंने मर्डर कर दिया किसी का, ठीक है, जब मैं मर्डर करूंगा तो पुलिस ने मुझे पकड़ा तो मैं क्या बोलूंगा, मेरे संविधान में मर्डर कोई पाप नहीं है, ठीक है, आप मुझे नहीं पकड़ सकते, ठीक है। तो यहां पर किसी ने रेप कर दिया, कोई लूटपाट करके भागा, तो मेरे संविधान में ये पाप नहीं है, कोई जुर्म ही नहीं है, ठीक है। तो मतलब भारत में अलग अलग संविधान देखने को मिलेंगे, ऐसा प्रस्ताव देते नालायकों ना, हंसी का पात्र वाला, ठीक है, मतलब हंसने योग्य दे दिया। क्या बोलते हैं, ब्रिटिश भारत का कोई प्रांत, मतलब ब्रिटिश भारत का कोई प्रांत यदि आ, मतलब यदि संविधान को स्वीकार ना करना चाहे, मतलब संविधान को स्वीकार ना करना चाहे, ठीक है, तो वह प्रांत अपना स्वयं का संविधान का निर्माण कर सकता है। ये पॉइंट दिया है, बहुत ही हंसने वाला पॉइंट था ये कि यहां पर अगर कोई भी राज्य अगर चाहे तो अपना संविधान बना ले। भाई आज हमारे पास भारत का संविधान पूरा एक ही है, one one nation one nation ration card, ठीक है। यहां पर पर यहां पर क्या अगर ऐसी कंडीशन होती, पता चला एमपी का अलग संविधान है, यूपी का अलग संविधान है, महाराष्ट्र का अलग संविधान है, असम का अलग संविधान है, ठीक है। तो भारत में कौन हम हर राज्य के बाहर निकलेंगे, संविधान ही बदल गया, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन आ गई, ये पॉइंट दिया हमें, ठीक है। चौथा पॉइंट देखेंगे इसमें, देखिए चौथा पॉइंट ये कहना, इसने एक एक पॉइंट क्या रखा कि आपको जब आजादी मिल जाएगी, आपको ये आधा राज्य मिल जाएगा, पर जो रक्षा मंत्रालय होगा सब अंग्रेजों के पास होगा, रक्षा मंत्रालय अंग्रेजों के पास होगा, जो बहुत ही बुरी चीज थी, क्योंकि अगर अंग्रेज रक्षा मंत्रालय रखेंगे तो उसके बाद वो हमें जैसा चाहेंगे जहां चाहेंगे वहां ना चाहेंगे, ठीक है। तो वही कंडीशन आ गई। युद्ध के दौरान ब्रिटिश वाइसरॉय ने कार्यकारी परिषद का गठन किया जिसमें भारतीय जनता के प्रमुख वर्गों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। देखो भारतीय लोग शामिल तो होंगे, लेकिन रक्षा मंत्रालय कौन, लेकिन रक्षा मंत्रालय ब्रिटिश के नेतृत्व में होगा, अंग्रेजों के पास होगा डिफेंस मिनिस्ट्री, मतलब उसमें भारतीयों की भर्ती होगी, जैसे वो चाहेंगे युद्ध छेड़ना, मतलब सबसे ऊंचे पोस्ट पे खुद बैठ रहे थे, हमें छोटे पोस्ट मिल रहे थे सारे के सारे, ठीक है। यहां पर तो ये पॉइंट हो गए, चार पॉइंट याद रखना। यहां पर क्रिप्स मिशन में कौन से प्रस्ताव में आए थे, यहां पर मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं। पहला पॉइंट क्या था, भारतीय को अधिराज्य का दर्जा देंगे, संविधान सभा बनाई जाएगी हमारे लिए, ठीक है। उसके बाद तीसरा पॉइंट हमारे पास क्या दिया था, अगर कोई प्रांत अगर चाहे हमारा संविधान अच्छा नहीं है या हम अंग्रेजों का संविधान अच्छा नहीं है, अपना अलग संविधान बना सकता है। और चौथा पॉइंट इसमें क्या था कि जो रक्षा मंत्रालय होगा वो अंग्रेज सरकार के अधीन होगा, बाकी सब में पो, सारी पोस्टों में भारतीय होंगे ही होंगे, ठीक है। तो ये वाले पॉइंट हमें दिए गए थे। तो हम लोग नाराज हो गए इससे, तो महात्मा गांधी ने क्या कहा, तुम्हारे वादे ऐसे हैं जैसे पीडीसी, कैसे पीडीसी का मतलब होता है पोस्ट डेटेड चेक, भविष्य में क्लियर होने वाला चेक। जैसे मान लो मैंने आज आपको चेक काट के दिया, एक चेक की आज वैधता होती है तीन महीने, ठीक है, तीन महीने का चेक की वैलिडिटी होती है। अब हो सकता है तीन महीने बाद मेरी डेथ हो जाए, हो सकता है तीन महीने में मेरा दिवाला निकल जाए, ठीक है, कुछ भी हो सकता है भविष्य के अंदर। तो वही बोला महात्मा गांधी, तुम्हारे वादे ऐसे हैं जैसे कि पीडीसी पोस्ट डेटेड चेक, उत्तर दिनांकित चेक महात्मा गांधी ने कहा। और नेहरू जी कहते हैं तुम्हारे वादे ऐसे जैसे दरवाजे में लगी कील में जंग की तरह, ठीक है। यहां पर तो उसके बाद जब क्रिप्स मिशन असफल हुआ, हमने उनकी बात नहीं मानी, तो एक नया आंदोलन छिड़ गया, भारत छोड़ो आंदोलन। गांधी जी ने बोला अंग्रेजों अब हमें औनी पौनी आजादी नहीं चाहिए, अब तो पूरी आजादी चाहिए, अंग्रेजों भारत छोड़ो। भारत छोड़ो आंदोलन क्रिप्स मिशन की असफलता के बाद चालू हुआ। तो एग्जाम में सवाल आता है भारत छोड़ो आंदोलन किस मिशन की असफलता के बाद चालू होता है? यह कब हुआ था? क्रिप्स मिशन प्लान की असफलता के बाद चालू हुआ था। मैं आपको दिखा देता हूं, लिखा हुआ भी है, देखिए देखिए महात्मा गांधी ने इस घोषणा को उत्तर दिनांकित चेक कहा, मतलब पोस्ट डेटेड चेक कहा। जवाहरलाल नेहरू ने इस प्रस्ताव को दरवाजे में जंग लगी कील की तरह कहा, ठीक है। क्या कहा अगर पूछे, क्रिप्स मिशन प्लान को दरवाजे में लगी कील में जंग की तरह किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने। और उत्तर दिनांकित चेक किसने कहा था क्रिप्स मिशन प्लान को? महात्मा गांधी ने, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। देखिए क्रिप्स मिशन की असफलता के बाद भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया। अगर पूछे भारत छोड़ो आंदोलन किस मिशन की असफलता के बाद चला था? क्रिप्स मिशन प्लान 1942 के बाद। इतनी बात क्लियर है, I hope समझ में आ गया होगा आपको। यहां कुछ नहीं है ज्यादा याद करने का, बस आपको देखना है स्टैफर्ड क्रिप्स आया था और प्रस्ताव में क्या पॉइंट था, क्यों हुआ ये। आगे देखते हैं, अगला सवाल हमारे सामने आता है भारत छोड़ो आंदोलन। देखिए सवाल शुरू होता है हमारे पास 14 जुलाई 1942 की बात है। ये वर्धा नाम की जगह महाराष्ट्र में है, वर्धा नाम की जगह महाराष्ट्र में है। वहां कांग्रेस की समिति बैठी हुई थी, ठीक है, कांग्रेस समिति बैठी की बैठक हुई थी। वहां पर सबसे पहली बात भारत छोड़ो आंदोलन, सबसे पहली बात भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव रखा गया। अब सवाल आता है भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पास कहां किया गया था? वर्धा में किया गया था 14 जुलाई 1942 को, ठीक है। यहां पर उस टाइम कांग्रेस के अध्यक्ष जो थे मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के अध्यक्ष थे जब ये प्रस्ताव पास हुआ था। और मौलाना अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं 1940 से लेके 46, 6 साल लगातार। और कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक बने रहे अध्यक्ष कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद, ठीक है। यहां पर अब देखिए बात समझिए, कहानी सुनते इसकी पहले क्या था।
महात्मा गांधी को गुस्सा आ चुका था। महात्मा गांधी अब से 1920 से क्या कहते आ रहे थे, कोई एक गाल पे थप्पड़ मारे दूसरा आगे कर दो, दूसरे पे मारे तीसरा आगे कर दो, मार खाते रहो जब तक आपका गाल तरबूज की तरह लाल ना हो जाए। ये गांधी का कहना था, ठीक है। जब 1942 हुआ, क्रिप्स मिशन आया, वर्ल्ड वॉर चल रहा था, भारतीय मारे जा रहे थे उसके अंदर, तो गांधी जी को यहां भयंकर वाला गुस्सा आया, प्रचंड वाला। वहां पर गांधी जी ने क्या कहा, नहीं अब हमें पूरा देश आजाद चाहिए, अंग्रेजों भारत छोड़ो। उसके बाद फिर महात्मा गांधी ने क्या किया कि जब प्रस्ताव पास हो गया महात्मा गांधी के द्वारा या कांग्रेस की समिति के द्वारा प्रस्ताव पास हुआ 14 जुलाई 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन, उसमें अब्दुल कलाम आजाद अध्यक्ष थे, गांधी जी कांग्रेस छोड़ चुके थे, ठीक है। फिर क्या होता है, आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? यह हुआ था 9 अगस्त 1942 को। और भारत छोड़ो आंदोलन का एक नाम और है अगस्त क्रांति। भारत छोड़ो आंदोलन को हम अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि अगस्त के महीने में हुई थी क्रांति वाली। कौन से अगस्त के महीने में? 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन चालू हुआ। उससे एक दिन पहले 8 अगस्त की बात है, 8 अगस्त 1942 को एक रेडियो था, आजाद हिंद रेडियो, आजाद हिंद रेडियो, ठीक है, एक रेडियो था आजाद हिंद रेडियो। वहां पर इन्होंने देश को संबोधित किया, जैसे मोदी जी करते हैं ना आजकल, आके संबोधित मन की बात करते हैं अपनी अपनी, ठीक है, ऐसे ही इन्होंने क्या किया, मतलब किसने, महात्मा गांधी ने 8 अगस्त 1942 को देश को संबोधित, राष्ट्र को संबोधन किया और क्या बोला, पूरे देशवासियों को बांध दिया, बोला देशवासियों, मेरे प्यारे भारतवासियों, कल एक वो क्रांति छिड़ने वाली है देश के अंदर कि यहां पर कि जगह जगह जर्रे जर्रे से अंग्रेजों का लहू बहेगा और यहां पर इस क्रांति को रोकने वाला कोई पैदा नहीं होगा। उसके लिए हमें कुछ काम करने हैं। सबसे पहले जो आदमी सरकारी नौकरी करता है अपनी नौकरी ना छोड़े, जो आदमी सरकारी काम पे अपनी नौकरी ना छोड़े पर नौकरी पे रह के अंग्रेजों को यह एहसास दिलाए हम कांग्रेस के साथ हैं, मतलब सरकारी नौकरी वालों को बांध दिया, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या बोला गांधी जी ने यहां पर, यह बोला कि यहां पर अब दूसरी कंडीशन यह है कि जो छात्र है, छात्र अपना कॉलेज ना छोड़ें, अगर कॉलेज छोड़ते हैं तो यह सोच के छोड़ें कि हम कॉलेज जब ज्वाइन करेंगे जब हमारा देश आजाद हो जाएगा, अन्यथा कॉलेज ना छोड़ें अपना। उनको ही बांध दिया। तीसरा, सैनिकों को बांधा, सैनिकों से बोला सैनिकों अगर आप भारतीय सैनिक हो और अंग्रेजों की फौज में हो, अपने देशवासियों पर कल गोली नहीं चलाओगे आप, चाहे ऊपर से कितने भी ऑर्डर्स आ जाए आपके पास, आप गोली नहीं चलाओगे देशवासियों पे, सैनिकों को बांध दिया, ठीक है। और चौथा पॉइंट क्या बोल दिया, राजा महाराजाओं के लिए, पहले राजा बड़े सत्ता बदलते थे, कभी राजा अंग्रेजों का साथ दे रहा है, कभी इसका दे रहा है, कह रहा है कोई भी राजा महाराजा किसी अंग्रेज का साथ नहीं देगा।
यदि किसी राजा महाराजा ने अंग्रेजों को साथ दिया तो भारत की जनता उसका साथ नहीं देगी, इसके खिलाफ खड़ी हो जाएगी उस राजा के। तो मतलब गांधी जी ने एक दिन पहले ही पूरी सेटिंग कर दी। यहां पर क्या किया कि छात्रों को बांध दिया, कॉलेज नहीं छोड़ेंगे, अधिकारियों को बांध दिया, दफ्तर नहीं छोड़ेंगे अपने, ठीक है, पर एहसास दिलाएंगे हम कांग्रेस के साथ हैं। सैनिकों को बांध दिया, सबसे बड़ी बात, ठीक है, गोली नहीं चलाएंगे भारतवासियों की, उनकी फौज में अधिकतर भारतीय सैनिक थे, और राजा महाराजा को बांध दिया, कोई साथ नहीं देगा। तो यहां पर फिर बोला आज मैं महात्मा गांधी एक ऐलान करता हूं, खुला ऐलान जंग करता हूं, करो या मरो भारतीय, कल का वो दिन है, कल सुबह आठ बजे का वो दिन है कि करो या मरो, या तो करना डू और डाई, कल के दिनों का भारत छोड़ो आंदोलन अंग्रेजों के खिलाफ हमारा अभियान चलेगा, ठीक है। वहां पर जब देखा जिसका आंदोलन चला तो भारत के कोने कोने से जन सैलाब निकला, ठीक है, यूपी से, मद्रास से, बंगाल से, उड़ीसा से, बिहार से, जहां देखो जन सैलाब निकलता आ रहा है। उसके बाद अंग्रेजों ने, अंग्रेज तैयार थे, सोचे थे कुछ लोग नहीं आएंगे, ठीक है, तो अंग्रेज थोड़े मुट्ठी पर अंग्रेज जब देखा यहां पर भीड़ लगी हुई थी लोगों की, तांता लगा हुआ था, भारतीय लोगों को देख के अंग्रेजों की हवा खराब हो गई, हवा टाइट हो गई। उसके बाद थोड़ी देर बाद आगे आगे अंग्रेज, पीछे पीछे भारतीय, आगे आगे अंग्रेज, पीछे पीछे भारतीय, तो अंग्रेजों को दौड़ा दौड़ा के मारा, कुत्ते की माफिक मारा, फेंक फेंक के मारा अंग्रेजों को यहां भारत छोड़ो आंदोलन के अंदर। जब यहां पर ऐसी कंडीशन हुई भारत के अंदर, कोने कोने में ये क्रांति चली, तो यहां पर रेडियो पे प्रसारण चल रहा था, पहले टीवी तो थे नहीं, रेडियो थे। रेडियो पे एक औरत थी उषा मेहता, उषा मेहता प्रसारण कर रही थी कि आज भारत छोड़ो आंदोलन का सतारा में महत्वपूर्ण दिन है, और यहां पर और ये इन्होंने यहां पटकी मारी और ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इनको मारा पकड़ के, ये डॉट आउट, ठीक है। यहां पर इस तरह कमेंट्री चल रही थी लोग घर में से, और यहां पर क्या नाम है बंबई के साइड भारतीय थोड़े कमजोर पड़ते हुए, जहां बोला कमजोर पड़ते हुए शोलापुर के अंदर, वहां पर उस शोलापुर की भीड़ जनता फिर रोड पे आ गई। तो एक एक अंग्रेज को छह छह सात सात भारतीय यहां पर खोपचे में लेके मार रहे थे, कोने में ले आके, मतलब यहां फुटबॉल बना दिया। और यहां कमेंट्री और चल रही थी जो भारतीय का खून खोल रहा था, तो भारत के अंदर एक आगाज हो गई थी यहां पर। यह बात कहां पहुंची? इंग्लैंड पहुंची रानी के पास। रानी ने बोला यह भारतीय लोग हमारे आदमी के कुत्ते माफिक मार रहे हैं फेंक फेंक के। तो रानी ने क्या काम करा, वहां फौरन से एक मीटिंग बुलाई, मीटिंग का नाम था, उसका नाम ऑपरेशन जीरो आर। रानी ने भारत छोड़ो आंदोलन को समाप्त करने के लिए क्या करा, operation zero R, operation zero R लागू करा। ये वो आंदोलन था, इसमें बोला गया कि भारत के लोग जो भड़क रहे हैं, क्यों भड़क रहे हैं? नेताओं के द्वारा, क्योंकि नेता उनको भड़का रहा है। अगर उस भीड़ में से नेता को उठा लिया जाए तो लोग भीड़ खुद शांत हो जाएगी। वही हुआ, इन्होंने ऑपरेशन जीरो आर लागू किया, महत्वपूर्ण नेताओं को वहां से उठाया गया भीड़ में से और उनको जेलों में डाल दिया गया। और सबसे ज्यादा मजे किसके आए? महात्मा गांधी के, सरोजिनी नायडू के। महात्मा गांधी सरोजिनी नायडू को कहां उठा के रखा? पूना में आगा खान महल है, ठीक है, आगा खान महल में रखा गया, वहां पर इनको नजरबंद करा गया, मतलब खाने पीने के सारे ऐश और आराम दिए गए, इनको फैसिलिटी सारी दी गई, पर बाहर रोड पे नहीं आ सकते थे, ये पब्लिक से नहीं मिल सकते थे। यहां कुछ दिन इनको रखा, यहां पर कहां पर, आगा खान महल पूना के अंदर, बाकी सबको जेल के अंदर। कुछ समय बाद यह आंदोलन समाप्त हो गया और जब यह आंदोलन समाप्त हुआ तो उसके साथ एक कंडीशन और पैदा हो गई। यहां पर आंदोलन के खत्म होने के बाद अंग्रेजों को पता तो था आंदोलन तो हमने समाप्त करवा दिया ऑपरेशन जीरो आवर के द्वारा, बट अब भारतीयों का आगाज उठ चुका है यहां पर, क्योंकि अंग्रेजों ने महात्मा गांधी आके बोला था ये तुम्हारे आदमी क्या कर रहा है, क्योंकि पहले कब जब भारतीय दंगा करते थे, हिंसा करते थे, तो महात्मा गांधी उनकी निंदा करते थे, बोलते थे हिंसा नहीं, हिंसा नहीं। अब गांधी जी ने हिंसा मतलब निंदा करने से मना कर दी, बोला सही तो कर रहे हैं आप लोगों ने, क्या करा दो साल तक, हम लोग बात पे बात कर रहे हैं, बात पे बात कर रहे हैं, आपने बात कैसी कैसी कर दी, क्या कर रहे हैं आप लोग इतने दिन से, ठीक है, बिल्कुल सही करा भारतीयों ने, और मैं तो कहूंगा और करे भारतीय ऐसा, ठीक है। यहां पर ढाई सौ थाने जला दिए, पोस्ट ऑफिस जला दिए, पुलिस स्टेशन जला दिए, ठीक है, डाकघर जला दिए, जगह जगह दंगे फसाद कर दिए भारतीयों ने यहां पर। तो ये वाली कंडीशन हमारे देश में पैदा हो गई। कब? भारत छोड़ो आंदोलन में अंग्रेजों को पता चल चुका था कि अब शेर जाग चुका है, वन मैन आर्मी सिंघम, कौन? बापू डंडी वाला, ठीक है। यहां पर अब यहां पर भारत को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है क्योंकि लोगों के हाथ खुल चुके हैं अब यहां पर, तो अब इनको काजू बाजू में अगर कर कंट्रोल में करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो चुका है। तो अब आगे कहानी देखते हैं इसके आगे जो मैंने बताई कहानी आगे क्या था, देखिए यहां पर मैं आपको ये बता चुका हूं इसके बारे में। अब देखिए आगे हुआ क्या, आगे की कहानी क्या बोलती है हमसे, महात्मा गांधी ने क्या घोषणा की थी आपके सामने देखिए मैं बोर्ड पे लिखा हुआ है ये सब चीजें। देखिए यहां पर महात्मा गांधी ने एक दिन पहले ही क्या नाम है कुछ घोषणा की, क्या की, सरकारी कर्मचारी अपनी नौकरियां ना छोड़ें, नौकरियां ना छोड़ें, परंतु कांग्रेस के प्रति अपनी निष्ठा को घोषणा करते दिखाते हैं, हम कांग्रेस के साथ हैं, ठीक है। नौकरी पेशा के लिए सैनिक, सैनिक अपने देशवासियों पर गोली ना चलाएं, भारतीय सैनिकों को बांध दिया था। उसके बाद छात्र अपनी पढ़ाई ना छोड़ें, तभी छोड़ें जब आजादी प्राप्त हो जाने पर इसका निर्णय पर दृढ़ रह सके, मतलब पढ़ाई तो ना या तो ना छोड़ें, अगर छोड़े तो तब छोड़ें तो अब से आजाद हो जाए देश, जब आगे रिज्वाइन करे कॉलेज यूनिवर्सिटीज, ठीक है। यहां पर और राजा महाराजा अंग्रेजों का साथ ना दे, अगर वो साथ देता है तो भारत की जनता उसका साथ ना दे। ये गांधी जी ने एक दिन पहले आजाद हिंद रेडियो पे घोषणा कर दी, सबको बांध दिया यहां पर, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे।
देखिए अब आता है बात यहां पर दूसरी कंडीशन। देखिए 9 अगस्त की बात है, 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हो गया। कब हुआ? 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हो गया। इसका सबसे ज्यादा प्रभाव देखने को मिला बंबई में, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, यूपी और मद्रास में इसका प्रभाव देखने को मिला। भारत छोड़ो आंदोलन को समाप्त किसके द्वारा किया गया था बच्चों? ऑपरेशन जीरो आर के द्वारा। मैं बता चुका हूं, ऑपरेशन जीरो आर के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन को समाप्त किया गया। इसमें कुछ गिरफ्तारियां हुई थी और जो महत्वपूर्ण गिरफ्तारियां थी वो देख लेते हैं हम लोग, किस किस को गिरफ्तार किया गया। यहां पर जो महत्वपूर्ण नेता हुआ करते थे उस जमाने के, देखो महात्मा गांधी और सरोजिनी नायडू को कहां रखा गया? आगा खान महल में रखा गया, पर गिरफ्तार करके नहीं, नजर बंद करके, नजर बंद करके इनको रखा गया इंटर्नमेंट। क्या कहते हैं? इंटर्नमेंट, ठीक है, नजर बंद करके रखा गया। उसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू, अब्दुल कलाम आजाद, गोविंद बल्लभ पंत, डॉक्टर प्रफुल्ल चंद्र घोष, डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया, डॉक्टर सैयद महमूद और जेबी कृपलानी, इन सबको रखा गया अहमदनगर जेल में। कहां रखा गया? अहमदनगर जेल महाराष्ट्र के अंदर है। यहां पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये बिहार के अंदर थे, बांकीपुर से उठा लिया इनको, बांकीपुर से उठाया बिहार में, वहां जेल के अंदर। शिव कुमार और रामानंद को हजारीबाग जेल में रखा गया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण नेता थे जिनको जेल हुई, ये जेल में गए। पहले जेल जाना अपने आप में एक सौभाग्य की बात थी कि हमारा लल्लू जेल गया हुआ है, ठीक है। यहां पर आज एक बार किसी को जेल हो जाए या एफआईआर कट जाए उसके नाम पे, तो उससे बड़ा अभागा कोई नहीं है, इसकी शादी भी नहीं होगी बेचारे की, अगर जेल यात्रा कर ली उसने एक आध बार। पहले कहते थे लड़का तीन बार जेल जा चुका है, चौथी बार बातचीत चल रही है जेल जाने की, ठीक है, यहां पर। पर अब ऐसा नहीं होता है, माहौल बदल चुका है, ठीक है, ध्यान से देखिए। अब क्या हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन की वजह से एक बहुत बड़ी पोस्ट थी हमारे पास अधिवक्ता की, महाअधिवक्ता, एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया आज कहते हैं, जो हमारे संविधान में पोस्ट है आर्टिकल 165, ठीक है। तो उस टाइम बिहार के महाअधिवक्ता हुआ करते थे कौन? बलदेव सहाय। बलदेव सहाय ने रिजाइन कर दिया, अपनी पोस्ट छोड़ दी, त्यागपत्र दे दिया भारत छोड़ो आंदोलन की वजह से। बलदेव सहाय ने, अगर पूछे भारत छोड़ो आंदोलन में किस महत्वपूर्ण अधिकारी ने त्यागपत्र दिया, भारतीय थे, बलदेव सहाय ने त्यागपत्र दिया यहां पर, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन के महात्मा गांधी ने क्या बोला? करो या मरो, डू और डाई, या तो मार के आना या मर के आना, जिंदा मत लौटाना। यहां पर गांधी ने बोला करो या मरो का नारा दिया, ठीक है, और बोला संपूर्ण आजादी से कम मैं किसी चीज में राजी नहीं होऊंगा, मैं संतुष्ट नहीं होऊंगा छोटी मोटी आजादी में, अब चाहिए पूरी आजादी यहां पर, ठीक है। यहां पर गांधी ने ये वाली बात बोल दी। उसके बाद क्या हुआ, जब यहां पर दंगे फसाद हो रहे थे, पहले हफ्ते के अंदर ही क्या हुआ, यहां पर आपको मालूम है 250 रेलवे स्टेशन, 500 से ज्यादा डाकघर और 150 से ज्यादा थानों में आग लगा दी गई। तो गांधी जी ने इसकी निंदा करने से मना कर दी, इस हिंसा की निंदा करने से भी मना कर दी, बोला सही तो कर रहा है लोग, और क्या करेंगे तुम ना हमारे साथ ऐसा करोगे बर्ताव, ठीक है। तो यहां पर ये वाली कंडीशन हुई। और उस टाइम रेडियो पे प्रसारण, मतलब रेडियो पे प्रसारण कौन कर रहा था यहां पर उस जमाने में? उषा मेहता रेडियो पे प्रसारण कर रही थी। इतनी बात क्लियर है? आगे देखेंगे, अब भारत छोड़ो आंदोलन में किन लोगों ने साथ नहीं दिया महात्मा गांधी का या कांग्रेस का? बात समझना, भारत छोड़ो आंदोलन में कुछ पार्टियां थी, उन्होंने साथ नहीं दिया। हिंदू महासभा, हिंदू महासभा ने साथ नहीं दिया था भारत छोड़ो आंदोलन में महात्मा गांधी का। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने साथ नहीं दिया, यूनियनिस्ट पार्टी ऑफ पंजाब और मुस्लिम लीग, ये कुछ पार्टियां थी, इन लोगों ने साथ नहीं दिया भारत छोड़ो आंदोलन में महात्मा गांधी का, ठीक है। यहां पर आगे देखेंगे, देखिए भारत छोड़ो आंदोलन के समय, भारत छोड़ो आंदोलन Quit India Movement के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन हुआ करते थे? विंस्टन चर्चिल, 1940 से लेके 1945। और भारत छोड़ो आंदोलन को एक नया नाम से मैंने बताया था, भारत छोड़ो आंदोलन को किस नाम से जानते हैं? अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। अगर आपसे कभी सवाल आ जाए तो बता देना, भारत, भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। 9 अगस्त 1942 को ये आंदोलन चालू हुआ, ठीक है। और 8 अगस्त एक दिन पहले ही महात्मा गांधी ने आजाद हिंद रेडियो पे घोषणा कर दी थी सबको बांधने की। यह हमारा भारत छोड़ो आंदोलन भी हो गया। हम्म, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन हो चुका है हमारा, तो क्रिप्स मिशन हो गया। अगली क्लास में हमारा और देखेंगे कुछ नया टॉपिक, अलग टॉपिक, ठीक है। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय examपुर।